आप रिक्वेस्ट करने और मैं अगर रिक्वेस्ट नहीं मानू तो यह गैन कानूनी तो नहीं होगा आप मुझसे कर सकते हैं और मैं उसका रिस्पेक्ट भी करती हूँ पर मेरी इच्छा थी कि हमारी 200 महीने से आंदोली थें 500 किसान अपने शहीद हो चुके हैं और आज महीना जंतर मंतर पर हैं मेरे जाने से law and order कैसे खराब होगा मैं तो कानून की सबसे जादा मानने वाली हूँ कभी 27 साल की राजनीती में कानून नहीं तोड़ा और आज भी कभी कोशिश नहीं है अगर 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 जाएं तो बढ़ आफार दिया अगर अगर जाओंगे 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 वहाँ पर उठे अगर अगर जाओंगे तो मुझे रोकेंगे मैं सिर्फ यह पूछ रही हूँ आप से आप रोकेंगे आप नहीं जाने देंगे तो आप सब मुझे नहीं जाने देंगे साथियों अपने घर पे हूँ आज 26 जुलाई को किसान संगत्नों ने जो है घोशना की थी कि वो जो है जंतर मंतर पर 200 महिला महिला किसान आज अपनी संसद बुलाएंगी उस पे किसान बिलो पर चर्चा करेंगी नियुंतन समर्थन उनले कानून पर मांग उठाएंगी और वो मांग देश की संसद चल रही है वहाँ उठेगी लेकिन आप देख रहे हैं मेरे घर में जो है वो पुलीस आच चुकी है उनका कहना है कि वो मुझे निवेदन कर रहे हैं कि मैं जंतर मंतर ना जाओं मुझे समझ नहीं आ रहा है कि अगर मैं जंतर मंतर पहुचती हूँ तो कौन सी कानून विवस्था में जो है वो सबसे बड़ा उसका उलंगन होता है मैं कोई कानून नहीं समझ पारी कि कि किस कानून के तहर देश की जो सरकार है क्योंकि दिल्ली पुलीस मुझे मालूम है अगर उनका सयोग ना होता तो आज किसान जंतर मंतर पर ना होते हैं आज किसान जंतर मंतर पर इसलिए दिल्ली पुलीस कमिशनर सहाब आपका धन्यवाद करती हूँ आपका धन्यवाद करती हूँ कि दिल्ली पुलीस कमिशनर ने किसानों को अन दाताओं को विशक आट मही ने बाद इजाज़त दी और वो जंतर मंतर पर आकर अपनी संसत कर पा रहे हैं लेकिन हमारे जैसे लोग दिली के नागरिक हैं किसान नहीं हूं लेकिन उस अनदाता की कर्जदार जरूर हूं उसका अन खाती हूं मैं ही नहीं इस ताले बंदी पे जिस 80 करोड लोगों को किसेंद्र की सरकार मुफ्त राशन के दावे कर रही है वो भी इसी अनदाता के दम पर होते पा रही है उसे समझना होगा और आज उस अनदाता का कर्ज उतारने के लिए इच्छा थी कि दिली के जंतर मंतर पर बैठे हुए हैं 500 से ओपर किसान शहीद हो चुके हैं आत्वा महीना चल रहा है संसद चल रही है क्यों नहीं हमारे हमारे परदान मंतरी जी एक दिन का संसद सत्र पूरी तरह हमारे अनदातों को समर्पित कर देते क्यों नहीं पूरा एक दिन हमारे इन तीन क्रिशी कानूनों पर चर्चा होने देते कौन रोक रहा है कौन रोक रहा है आ हम बात करेंगे, बात्ची से रास्ता निकालेंगे, या तो यूहीं देखते हैं, सच्चो साब अपनी टीम के साथ कब तक मुझे यहां बिठाए रखते हैं, या बीच का कोई रास्ता निकलता है, मैं वहाँ जा पाऊं या नहीं जा पाऊं, पर मैं आप सबसे निवेदन करत थे, राहूल गांधी जी के नितित में खड़े हैं, और खड़े रहेंगे, संसद के अंदर, राहूल गांधी जी के नितित में कॉंग्रस के संसद, आपकी किसानों के लड़ाई को लड़ रहे हैं, और बाहर से, बाहर से हमारी जैसे लोग भी, आप किसानों के अंद दाता यह लोकतंत्र की हत्या होके अगर हमारे बढ़ते कदमों को लोकतंत्रीक तरीकों से हम वहां जाखकर सिर्फ समर्थन देना चाहते हैं यह पूरा-पूरा आंदोलन आठ महीने बिल्कुल हिंसक नहीं रहा गांदी वादी तोर तरीकों से यह अंदोलन आगे बढ़ रहा है और मंतर मंतर जाने दें अगर नहीं भी जाने दिया तो मैं आप सभी साथियों को कहूंगी पूरी की पूरी कांग्रस का समर्थन किसानों के साथ है मुझे नहीं मालूम सब को समय दिया था खासों से महिलाओं को दिल्ली की महिलाओं से अपील की थी कि आज महिला किसान अपनी ग्यारा महिला मंत्री उन्होंने जो है बनाई है महिला मंत्री एक ने तो किसानों को हमारे आनदाताओं को मावाली तक कहा भी कुछ दिन पहले नाम सब जान चुक है कौन महिला सांसद है लेकिन उन महिला सांसदों से कोंगी मंत्री है आप आए ना आए जंतर मंतर पर आप प पक्ष रखेंगी और इस पे जो चर्चा होगी उसे हमारे जैसे लोग जो ना किसान हैं और ना संसत की सांसाद है ना मंत्री हैं सुनेंगी और यही लोगतंत्र को मजबूती देखा लेकिन ये जो तरीकें हैं ये ये जो तरीकें हैं मैं माफी चाहूंगी इन तरीकों से साथ ही कह रहे हैं कि मुझे जाना चाहिए लेकिन मैं चाहती हूँ कि मैं कानून के डायरे में रहते हुए पुलिस की इजाज़त के साथ जाओं अगर जाओं तो वना जोड़ जबरदस्ती से क्या हासिल होगा या आप भी जानते हैं मैं भी जानती हूँ कि कुछ हासिल नहीं होगा बीच के रास्ते निकालने की कोशिश है बहुत एक अच्छे महौल में हमारे अस्चो साहब कहें और उनकी पुरी टीम बैठी हुई है बातचीत कर रहे हैं कोशिश कर रही हूँ रास्ते निकलेंगे पर इस तरह से मैं कहूं अगर आप कहेंगे डिटेन कर लिया अलकाल गुझेगी और तब तक गुझेगी चब तक ये तीन काले क्रिशी कानोन वापिस नहीं लिये जाते हैं तब तक जै हिंद जै भारत